पिछली कुछ वीडियोज के अंदर आप में से कई सारे दोस्तों ने वन कार्ड को लेके बहुत सारे कमेंट किये, बहुत सारे क्वेस्चन पूछे है, इतने सारे कमेंट और क्वेस्चन देखकर मैं आपको एक बात शॉरली कह सकता हूँ कि जो क्रेट कार्ड यूजर है, उस यह पाता हूँ कि आपको वन कार्ड के बारे में साई से डीटेल नहीं बताई जाती है, इन रिव्यूज के अंदर आपको कहीं पर तो यह भी बताया जाता है कि यह जो कार्ड है, एक बाइनाव पेलेटर सर्विस है, वन कार्ड जो है प्योर कार्ड कार्ड मुझे यह समझ करने की सोच रहे हैं, वीडियो के अंदर में मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि वन कार्ड कि इन को यह प्लाई करना चाहिए, जो गुड तिंग है इस करेंड के बारे में उनकी बात कर लेते हैं, सबसे पहला पॉइंट तो इस करेंड कार्ड का यह है, यह जो बिना किसी जोएनिंग फीस किया आता है, बिना किसी अनुबल फीस किया आता है, यह नहीं यह क्रेट कार्ड का अपका लाइटाम फ्री रहता है, दूसरा पॉइंट इसका ही है कि आपको secure, unscure दोनों बेस में मिलता है, अगर secure कार्ड की बात करेंड़ तो यहाँ पर आपको मातर 2,000 यहां पर आप जो भी करवाते हैं उसके पर आपको 6.6% मिलता है दूसरी तरफ आप जो भी अपर करवाते हो उसका आपको 110% क्रेट लिमिट दी जाती है आपके क्रेट कार्ड पर करें दोस्तों इस करेट कार्ड का जो मुबाइल अप्लिकेशन उसका इंटरफेस होती अच्छा है यूज करने में काफी अच्छा है बहुत सारी चीजों का एकसेस आपको इसके मुबाइल अप्लिकेशन अंदर मिलता है कि आपको 5x reward point मिलते हैं आपके top 2 spent categories के उपर इसके ज उसे transaction के उपर reward point मिलेंगे और दोस्ताब जो point मैं आपके साथ share करने वाला हूँ YouTube के उपर यह point अब तक किसी नहीं किया है अगर आपके पास one card है तो आप एपनी family member के साथ अपनी limit share कर सकते हो add on credit card उनको दे सकते हो लेकिन यहां पर आपको एक अच्छा benefit यह मिलता है कि दिखाई देंगे और दोस्तों last good point की बात करें तो यह credit card आपको जो है metal form में भी मिलता है वीडियो के इस part में मैं आप सभी के साथ share करने वाला हूँ 10 bad points about one card और इसके बाद मैं आप सभी के साथ यह share करूँगा कि किन लोगों को यह जो one card है वो लेना चाहिए किन लोगों क को नहीं लेना चाहिए सबसे पहले bad point की बात करें दोस्तों यहां पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि one card जो है कोई भी bank नहीं है one card का अलग लग बैंकों के साथ tie up है और one card आपको यह credit card है दो टाइपस की देता है एक secure credit card देता है दूसरा unsecure credit card देता है जह secure credit card है आपको यह जो है HVM bank के साथ मिल के देता है यहां पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि maximum लोगों को one card की तरफ से secure credit card मिलता है साइट के ओपर यह दिखाया गया है कि one card की तरफ से आपको जब metal credit card मिलेगा बहुत सारे credit card user इस metal वाले credit card को देखकर credit card जब one card में apply कर देते हैं जब उनको credit card मिलता है तो plastic कम मिलता है यहां पर मैं आपके जानकार के लिए बताना चाहूँगा आप one card का metal card पाना चाहते तो आपको minimum 50 और रुपे के FD करवानी होगी अदर्वाइस आपको इससे कम के FD करवाने पर plastic का ही credit card मिलेगा इससे next जो point है दोस्तों इसके replacement charges और cancellation charges को लेकर है अगर आप within 6 month इसके metal credit card को cancel करते हैं या replacement करते हैं तो फिर आपको 3000 plus GST पे करना होगा अगर वहीं आप plastic credit card को replace करते हैं तो वहां पर आपको 300 plus GST जो है pay करना होगा वह सारे नए credit card यूजर जब इस credit card को FD based पे ले लेते हैं उनको मान लीजिए 20,000 रुपे की limit इस credit card मिलती है और 15,000 की कोई भी transaction कर लेते हैं उनको लगता है कि उनकी credit card की limit तब भी 20,000 रुपे है तो यहां पर मैं आपक इस credit card की amount यूजर कर सकते हैं जैसे जैसे आप यूजर करते जाएंगे बाकी amount आपकी इंक्रीज होती जाएगी इससे जो next point है दोस्तों इस credit card पे आपको low rate reward point मिलते हैं और दोस्तों इससे next point मैं आप सभी शेयर करने वाला हूँ इस point को अब तक YouTube के उपर किसी ने भी cover नही करता है और इसका मतलब यह हुआ कि आपको जो सिवल है बनना चालो होगा कम से कम तीन से चार महीं ने बाद अगर आप one card यूज कर रहे हैं आपके सिवल में कब report किया गया था नीचे comment कर जिरूर शेयर करें और दोस्तों इस credit card की FD को अगर आप ब्रेक करते हैं तो उसके आप one card के इस credit card को बंद करवाना चाहते हो तो बंद करवाने में आपके 15 दिन से लेके 3 महीने तक लग सकते हैं दोस्तों आपने इस credit card को भी बेस पे लिया है चाहिए प्लास्टिक वाला लिया है फिर मेटल वाला लिया है उसको आपको minimum 6 मन तक यूज करना पड़ेगा दूसरा मेटल कार्ड में मिलता है मेटल वाला आपको सिर्फ मिलेगा minimum 50 रुपे की अपड़ी करवाने पर अद्वराई इससे कम के अगर आपको प्लास्टिक क्रेट कार्ड मिलेगा अगर आप एक स्टुडेंट है आप कम FD अमाउंट पे ज्यादा लिमिट लेना चाहते ह आपको जितनी भी आप अपनी करवाओंगे उसकी 110 परसंट जो क्रेट लिमिट दी जाती है अगर आप अपने सिवल्स को जनरेट करना चाहते हो आपकी लाइप का पहला क्रेट कार्ड होने वाला है कोई भी बैंक आपको क्रेट कार्ड नहीं दे रहा तो फिर आप इस क्रे कि ऐसा स्पेशल बैनिफिट देखने को नहीं मिलता है रिवोड पाइंट इतना खास नहीं है कोई पॉइंट रह गया है आप शेयर करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करकर शेयर कर सकते हैं वीडियो आपके लिए हेलफुल रहे इसी के साथ मैं आपसे एक छोड़ी सी रिक करना चाहूंगा कि प्लेज इस वीडियो जो है लाइक जरूर कर देना चल पर नए थे तो सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आप जो है वन कार्ड यूज कर रहे हैं आपका क्या एक्सपीरिंस है नीचे कमेंट करकर जरूर शेयर करें